हेलो पेरेंट्स, मैं Pinky स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Parents Help में। My Dear Parents, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, जय Shri Krishna, Radhe Radhe. My Dear Parents, आज मैं आपको बताने वाली हूँ gripe water के बारे में। जी हाँ, gripe water, वुडवर्ड के gripe water और डाबर के gripe water के बारे में मैं आपको सारी डिटेल में आ, बताऊंगी, ठीक है। तो वुडवर्ड का जो gripe water है उसके बारे में मैं ऑलरेडी काफ़ी वीडियो बना चुकी हूँ, ठीक है। तो उनका उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आप चाहें तो डायरेक्ट आई बटन पर क्लिक करके उसको देख सकते हैं। तो यहाँ पर मुझसे कई बार ये पूछा गया था कि मैम हम हमारे पास वुडवर्ड का gripe water नहीं है, तो क्या हम बच्चे को Dabur gripe water दे सकते हैं, ये सेफ रहता है और बच्चे को आराम देता है या नहीं देता है, इसके क्या-क्या बेनिफिट्स हैं और इसमें क्या-क्या जड़ी बूटियाँ या जो भी इंग्रेडिएंट्स हैं वो मिले हुए हैं, तो उसके बारे में आपने मुझसे काफ़ी बार पूछा था, ठीक है। तो ये मैंने अभी रिसेंटली ही परचेज़ किया है, ये मुझे एक्चुअली करना पड़ गया और इसलिए भी मैंने परचेज़ किया ताकि मैं इसके बारे में आपको अच्छे से डिटेल में समझा पाऊँ कि ये हेल्पफुल है या नहीं है, क्या इसमें इंग्रेडिएंट मिले हुए हैं, कितने एम एल का आता है, क्या प्राइस है। तो एक तरीके से आप समझ लीजिएगा कि मैं इसका रिव्यू इसमें करने वाली हूँ, ठीक है, और इसके क्या-क्या बेनिफिट हैं ये भी मैं आपको बताऊँगी। तो मैं हमेशा अपने बच्चे के लिए वुडवर्ड का यूज़ करती हूँ, मैंने आपको हमेशा यही रिकमेंड किया होगा, वुडवर्ड का काफ़ी अच्छा है, ठीक है। लेकिन इस बार मैंने जब ये आप देख सकते हैं ये पूरी एकदम खाली बोतल है, इसमें थोड़ा बहुत ही कहीं होगा। तो अभी आ, मेरी बेटी के थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गई थी, मीन्स उसको ग्रिपिंग की दिक्कत हो गई थी और तब मैंने यही मंगवाया और इसको मैंने अपनी बेबी को पिलाया, अपने बच्चे को पिलाया तो उसको आराम मिल गया। मैंने एक या दो डोज़ ही उसको दी होगी और उसको बहुत क्विकली आराम मिल गया और फिर उसको वो प्रॉब्लम नहीं होगी नहीं हुई जो बार बार उसको ग्रिपिंग हो रही थी, मीन्स ठीक से पॉटी नहीं कर पा रही थी और पेट में कहीं ना कहीं उसको कॉन्स्टिपेशन की दिक्कत हो रही थी और पेन भी हो रहा था। तो ये मैंने उसको दिया डाबर का gripe water, तो उसको आराम मिल गया। मैं यही देखना चाहती थी कि एक डोज़ में या दो डोज़ में आराम देता है या नहीं देता है, जो कि जो मैं जो वुडवर्ड का पिलाती थी अपनी बच्ची को, जब भी कोई दिक्कत होती थी, कॉलिक की प्रॉब्लम होती थी या पॉटी नहीं आ रही है या कॉन्स्टिपेशन की दिक्कत हो रही है, तो एक या एक या दो डोज़ में बच्चा को आराम मिल जाता था, मेरी बेटी को आराम मिल जाता था। तो सेम यही डाबर का जो मैंने gripe water अपनी बेबी को पिलाया तो उसको आराम मिल गया, ठीक है। अब मैं आपको बताऊंगी इसके बारे में कि इसमें क्या-क्या औषधि हैं, इसमें औषधि मिली हुई है, अच्छा है। देखिए यहाँ पर जब आप इसको परचेस करोगे तो इसमें आयुर्वेदिक औषधि मिली हुई हैं, ठीक है, जिससे कि आपके बच्चे को किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं होगा, ठीक है। तो Dear Parents, यहाँ पर अब मैं बात करूँगी ये कितने एम एल का आता है। तो ये 125 एम एल का होता है, ठीक है। और प्राइस की बात करें तो ये 40 रुपीज़ समथिंग आपको आराम से मिल जाएगा, ठीक है। अब हम यहाँ पे बात करेंगे कि इसमें क्या-क्या औषधि होती हैं। तो इसमें देखिए सतावा होता है, सिक, सतावा है, सोहा है, सर्जिक सरा है, तो बहुत सारी इसमें आयुर्वेदिक औषधि मिली रहती है जो कि बच्चे के लिए अच्छी रहती है। देखिए सतावा के लिए मैं स्पेशली आपको बताऊंगी कि इसमें जो सतावा है वो बच्चे के लिए, बच्चे के किस चीज़ में हेल्प करता है। तो जब आप इसे परचेज़ करोगे तो आराम से आपको यहाँ पर ये लिखा हुआ मिल जाएगा कि ये किस तरीके से बच्चे की हेल्प करता है। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है पेट की तकलीफ़, जैसे कि अफरा लगा हुआ है, ऐटन है, बच्चे को अपचन हो रहा है या बहुत ज़्यादा एसिडिटी की दिक्कत हो रही है, तो जो सतावा है इन सब चीज़ों में ये हेल्प करता है। इसके साथ ही साथ आपके बच्चे को कई दिनों से पॉटी नहीं आई है या फिर आपके बच्चे के दांत निकल रहे हैं, तो दांत जब बच्चे के निकल रहे होते तब आप ये इसको दे सकते हैं, तो बच्चे के जो दांत हैं वो आराम से निकल आते हैं, ठीक है। बच्चे को डिहाइड्रेशन की दिक्कत हो जाती है तो उसमें भी हेल्प करता है। कभी-कभी आपने देखा होगा बच्चे को ग्रिपिंग हो जाती है, मीन्स थोड़ी-थोड़ी देर बाद बच्चे को दर्द उठता है, फिर शांत हो जाता है, फिर दर्द उठता है, फिर शांत हो जाता है। तो इस तरीके की दिक्कत हो रही है तब भी आप ये gripe water दे सकती हैं, ठीक है। तो बहुत सारे मल्टीपल यूजेस हैं, बेनिफिट्स हैं अगर आप अपने बच्चे को gripe water दे रहे हैं। तो अब लास्ट में बात आती है कि दोनों में से कौन बेस्ट है। तो देखिए मुझे, मैंने दोनों ही यूज़ करके देख लिए हैं, लेकिन अगर आप कहोगे कि मैम कौन सा फर्स्ट प्रायोरिटी पे रखें तो ये आप वुडवर्ड का रख सकती हैं। लेकिन अगर आपके पास वुडवर्ड का नहीं है, डाबर का आपने परचेज़ कर लिया है, आप परचेज़ करना चाहती हैं, तो इसमें भी आपको कोई भी लॉस नहीं होगा। उतने ही बेनिफिट्स वुडवर्ड के सेम इसके भी हैं, कोई कॉस्ट में भी बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, अल्कोहल फ्री है। बहुत सारे जो gripe water होते हैं उनमें अल्कोहल होता है, शुगर मिला रहता है, तो इनमें ऐसा कोई इशू नहीं है। बच्चों की एज को देखकर, बच्चों की हेल्थ को लेकर अगर देखा जाए तो दोनों ही अच्छे हैं, ठीक है। फिर भी आपको ऐसा लग रहा है, कोई डाउट है, कोई प्रॉब्लम है, तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर इसके बारे में पूछ सकते हैं, ठीक है। लेकिन पर्सनली मैंने अपनी बेटी पर कई बार इसको यूज़ किया हुआ, जब मेरे पास कुछ नहीं होता और मेरी बेटी को पेट की दिक्कत होती है, जैसे उसे कभी वॉमिट हो रही है, दूध को पचा नहीं पा रही है, पेट में कॉन्स्टिपेशन हो गया है, तो मैं इमीडिएटली यही देती हूँ वुडवर्ड का और बहुत जल्दी उसको आराम मिल जाता है। अभी लास्ट जब मैंने उसको दिया है तो डाबर का दिया है, तो इससे भी मेरे बच्चे को आराम मिल गया, कोई ऐसा इशू नहीं हुआ कि मेरे बच्चे को दोबारा या तिबारा मैंने इसको पिलाया हो, उसे एक डोज में ही आराम मिल गया, ठीक है।
अब हम बात करेंगे ये आपको देना कैसे कैसे है, कितनी कितनी डोज देनी है। तो ये एक आप इसको परचेज़ करोगे तो इसमें लिखा हुआ है कि कितने से कितने माह तक के बच्चे को दे सकती हैं और कितनी कितनी क्वांटिटी में आप इसको दे सकती हैं। तो एक महीने से लेकर छः महीने तक के बच्चे को आप फाइव एम एल तक दे सकते हैं, यानी आप हाफ स्पून, छोटा हाफ स्पून अपने बच्चे को सुबह शाम दे सकती हैं। कितना देना है? अगर आपका बच्चा एक महीने से छः महीने तक का है तो हाफ स्पून, छोटा हाफ स्पून सुबह और शाम आप दे सकती हैं। अब बात कर देंगे, आ, करते हैं छः महीने से लेकर एक साल तक के बच्चे के लिए, तो आप फाइव एम एल से टेन एम एल तक दे सकते हैं, मीन्स एक छोटा स्पून फुल सुबह और शाम, ठीक है। बहुत छोटे बच्चे को सिर्फ हाफ ही देना है। छः माह, छः माह से लेकर एक साल तक के बच्चे को आपको एक एक स्पून छोटा सुबह शाम आप दे सकती हैं। अब हम बात करते हैं एक साल से एबव के बच्चे को आप दे सकते हो एक चम्मच सुबह, एक चम्मच शाम को, और आप चाहते हो कि बहुत ज़्यादा दिक्कत है बच्चे को तो आप थ्री टाइम भी दे सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप दे सकते हो टेन एम एल से लेकर फिफ्टीन एम एल तक आप दे सकते हैं, लेकिन कोशिश करें स्टार्टिंग में थोड़ा थोड़ा, फिर बाद में आप थोड़ी सी क्वांटिटी बढ़ा सकती हैं, ठीक है। और आप अपने डॉक्टर के अकॉर्डिंग भी इसको दे सकते हैं, अदरवाइज़ कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसको आप, आपका बच्चा बड़ा है तो थ्री टाइम आप इसको दे सकती हैं, ठीक है। तो ये बच्चे के हेल्थ के लिए ऐसा कोई इससे साइड इफ़ेक्ट नहीं होता, कोई प्रॉब्लम नहीं होती, बहुत जल्दी बच्चे को आराम मिल जाता है। अब दो तीन तरह के क्वेश्चन और मुझसे पूछे जाते हैं कि मैम क्या हम बच्चे को gripe water daily दे सकते हैं? तो बिल्कुल नहीं, डेली आपको अपने बच्चे को gripe water नहीं देना है, सेफ नहीं रहता। देखिए, जो बच्चे को तकलीफ़ में आप कोई आप कोई मेडिसिन दे रहे हो तो वो बहुत जल्दी उस पर असर करेगी, लेकिन कोई चीज़ आप बच्चे को डेली दे रहे हो तो फिर उसका असर होना कम हो जाएगा। फिर आपके बच्चे को जब दिक्कत होगी तब आप इसको पिला रहे होगे तो ये इतना असर नहीं करेगी। तो प्लीज़ डेली आपको नहीं देना, ये कोई जन्म घुटी नहीं है कि आपको डेली देनी है, तो इसको बिल्कुल माइंड से निकाल दीजिए। दूसरा, पानी में मिलाकर देना है, बिल्कुल पानी में मिलाकर नहीं देना, सिंपली जिस तरीके से आता है उसी फॉर्म में आपको ये देना है। तीसरा, क्या इसे दूध में मिलाकर भी देना है? ये क्वेश्चन मुझसे पूछे गए हैं कि क्या मैम डेली दे सकते हैं, दूध में मिलाकर दें या फिर पा, पानी में मिलाकर दें। जिस फॉर्म में है वैसे ही आपको ये अपने बेबी को पिला देना है, कोई अलग से आपको इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना है। जैसा सिंपल आप मार्केट से लेकर आए वैसे ही अपने बच्चे को दीजिए, ठीक है। तो ये थी आपको gripe water के बारे में सारी जानकारी, ठीक है। तो Dear Parents, video and करने से पहले बस यही कहूँगी कि आप डाबर डाबर के gripe water को ख़रीदने की सोच रहे हैं तो आप निश्चिंत होकर ख़रीद सकते हैं। अच्छा है, बच्चे के लिए, बच्चे के हेल्थ के लिए भी ठीक है, इसमें औषधि मिली हुई है, इसलिए आप और ज़्यादा श्योर हो जाइए और घबराइए मत कि आपके बच्चे के हेल्थ को कोई भी नुकसान नहीं करेगा। ओके, तो Dear Parents, ये सारी जानकारी थी gripe water के बारे में, कौन सा लें कौन सा नहीं लें, तो आपको दोनों ही डाउट क्लियर हो गए होंगे। तो Dear Parents, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको और क्या जानना है gripe water के बारे में। तो जब भी मेरी कोई नेक्स्ट वीडियो होगी तो उसमें मैं ज़रूर आपकी क्वेश्चन को इंक्लूड करूँगी, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।